बरसाना राधा रानी की जन्मस्थली है और यहाँ के लोग उन्हें प्रेम से लाडली जी और श्री जी पुकारते हैं। वैसे तो बरसाना में कई पवित्र एवं भव्य मंदिर स्थित है, लेकिन उनमें से एक मंदिर अपनी प्राचीन शैली के लिए प्रसिद्ध है। आज मैं उस मंदिर के आपको दर्शन कराऊंगी और उस मंदिर से रिलेटेड जितनी भी जानकारी मुझे प्राप्त हुई है वो सारी जानकारी उस वीडियो के माध्यम से मैं आपको प्रस्तुति करूंगी। इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी जानकारी और वीडियो कैसी लगी है। तो दोस्तों एक बार मिलके बोलते हैं श्री राधा बल्लभ लाल की जय। वीडियो शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, Travel with Raj Laxmi में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप और आपका परिवार स्वस्थ होगा। दोस्तों आज मैं बरसाना के श्री राधा कुशल बिहारी मंदिर के दर्शन कराऊंगी, जिसके लिए आपको आना पड़ेगा पहले श्री जी के मंदिर में, यानी लाडली महाराज के मंदिर में आना पड़ेगा। सबसे पहले आप लाडली जी के दर्शन कर लें। अगर मंदिर आप जल्दी पहुंच गए हैं तो उससे पहले इस मंदिर की का दर्शन कर ले। तो मेरे साथ हुआ था कि मैं लाडली जी के मंदिर, श्री जी के मंदिर पहले आ गई थी, तो मैंने सोचा कि मैं दूसरे मंदिर को भी पहले देख आती हूँ, जब तक लाडली जी का कपाट दर्शन के लिए कपाट खुलता है तब तक मैं इस मंदिर के दर्शन कराती हूँ। तो ये रास्ता पद यात्रा के लिए बना हुआ था, तो मैंने पद यात्रा स्टार्ट कर दी और आप लोगों के लिए यह वीडियो बना लिया कि आप लोग भी आएँ तो यह जगह जो है आप लोगों से स्किप ना हो जाए। तो जब लाडली जी के मंदिर आए ना तो एक घंटा का समय आप एक्स्ट्रा लेके आएँ, ताकि जो हमारे कुशल बिहारी जी का मंदिर है उनके भी आप दर्शन कर लें। चलिए अब इस मंदिर के बारे में थोड़ी जानकारी आपको दे देती हूँ। राधा कुशल बिहारी एक भव्य मंदिर है जो श्री जी मंदिर से लगभग 800 मीटर की दूरी पे स्थित है। श्री राधा कुशल बिहारी मंदिर की स्थापना जयपुर के राजा माधो सिंह राव ने की थी। वह और उनकी पत्नी श्री जी की और भगवान श्री कृष्ण के प्रति समर्पित थे। बरसाना में ब्रह्मगिरी पर्वत के ऊपर स्थित इस मंदिर का बादाम रंग का मुखौटा गहवर वन की घनी वनस्पतियों के बीच खूबसूरती से उगता है। यानी यह जो मंदिर बनाया गया है यह बादामी कलर से बना हुआ है और बहुत ही खूबसूरत लगता है पहाड़ियों के बीच में। राजा ने मंदिर का नाम अपनी रानी श्री कुशल कुंवर जी के नाम पर रखा था, जिनसे वह बहुत प्यार करते थे। स्थानीय लोग आमतौर पर इसे जयपुर मंदिर कहते हैं, क्योंकि इसका निर्माण जयपुर के राजा ने करवाया था। इस मंदिर के निर्माण के पीछे की मान्यता यह है कि महाराजा माधो सिंह राव ने बरसाना राधा रानी मंदिर के देवताओं को इस नवनिर्मित कुशल बिहारी मंदिर में स्थानांतरित करने की आशा रखते थे। उन्होंने देववेदों के चारों ओर छोटे-छोटे कमरे बनवाए, जहां वे अपने परिवार के सदस्यों और मंत्रियों के साथ में रह सकते थे। हालांकि निर्धारित देवता स्थापना के एक दिन पहले श्री राधा रानी राजा के सपने में आई और बोली कि वह बरसाना राधा रानी मंदिर यानी लाडली जी महाराज के मंदिर से स्थानांतरित नहीं होना चाहती हैं, क्योंकि वह उनका शाश्वत घर है। इसलिए राजा ने देवताओं को स्थानांतरित करने का विचार अपने मन से त्याग दिया और कुशल बिहारी मंदिर में देवताओं का एक अलग सेट स्थापित किया। इस मंदिर में जिन राधा और कृष्ण की पूजा की जाती है, उन्हें प्यार से राधा कुशल बिहारी जीव नाम दिया गया है। उनके बगल में हंस गोपाल, निम्बकाचार्य और राधा नृत्य गोपाल सहित अन्य देवताएं खड़े हैं। विष्णु के दस अवतारों यानी दशावतार की सुंदर और जटिल पेंटिंग मंदिर के दीवारों पे सजी हुई नजर आएंगी आपको। हमने मंदिर हॉल के अंदर कोई तस्वीरें नहीं ली हैं क्योंकि फोटोग्राफी सख्त वर्जित है। हम इसे प्रभु की इच्छा मानकर स्वीकार करते हैं, इसलिए मैंने अंदर की वीडियो नहीं बनाई है, सिर्फ मंदिर के बाहर बाहर के दर्शन आपको कराती हूँ। अगर आप बरसाने आए तो मंदिर आके दर्शन जरूर करें, ये मेरी आपसे विनती है। एक आवश्यक सूचना दे देती हूँ, अगर आप मथुरा, वृंदावन, बरसाना कहीं भी जाते हैं तो समय सारणी का विशेष ध्यान दीजिएगा, क्योंकि मंदिर का कपाट खुलने और बंद होने का एक निश्चित समय होता है। तो आ, हर वीडियो में मैं आपको ये जानकारी दे देती हूँ। इस मंदिर में आने के दो रास्ते, एक रास्ता पैदल यात्रा है और दूसरा आ, मंदिर सड़क से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और कोई भी अपनी कार मंदिर के द्वार के बाहर पार्क कर सकता है। यहाँ पे बहुत सारे कार पार्किंग में थी, तो आप भी अपने कार से आ सकते हैं। कुशल बिहारी मंदिर से रिलेटेड जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आपको वीडियो के माध्यम से शेयर कर दी है। अब दोस्तों आप मेरे लिए सिर्फ एक काम करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाइएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। श्री राधा बल्लभ लाल की।